हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आज का यह मॉक टेस्ट आपका ऐसे क्वेश्चंस का मॉक टेस्ट होने वाला है EVS के अंदर, जो आपके सीटेट के लिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो शुरू करते हैं आज का ये मॉक टेस्ट। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है दोस्तों। क्वेश्चन कह रहा है, जब कोई सपेरा अपने वाद्य यंत्र यानी बीन को बजाता है तो सांप उसकी ध्वनि पर अपने सिर को इधर उधर घुमाता है। आपके विचार से सांप वाद्य यंत्र के प्रति कैसे रिएक्ट कर रहा है? ऑप्शन आपका कह रहा है, उस वाद्य यंत्र द्वारा उत्पन्न कंपनों के प्रति अनुक्रिया करके, उस वाद्य यंत्र को सूंघ कर, उस वाद्य यंत्र के ध्वनि को सुनकर, या उस वाद्य यंत्र की गति को देखकर। तो दोस्तों यहाँ आपका सिंपल सा कोई भी कैंडिडेट सोच सकता है कि सूंघ कर तो आपका होगा नहीं और गति को देखकर भी नहीं होगा। दो ऑप्शन बचे, तो इसमें से 50% हो सकता है आपका सी लगा दें, क्योंकि क्या है, उस वाद्य यंत्र की ध्वनि को सुनकर तो लगा सकते हैं भैया, कोई मतलब ऐसे भी लोग हैं। तो इसमें क्या करना है आपका दोस्तों, इसमें आपका सांप जो होता है जब बीन सपेरा बजाता है तो कंपन पैदा होते हैं, सांप उन कंपनों को महसूस करके जिधर से आवाज़ आ रही होती उधर चला जाता है। तो ये आपका एनसीईआरटी फैक्ट है, एनसीईआरटी में इस चीज़ को दिया गया है। तो ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ना कि सी। दोस्तों वाद्य यंत्र द्वारा उत्पन्न जो कंपन होते हैं उनके प्रति रिएक्ट करता है वो आपका सांप, तो ए ऑप्शन सही है। फटाफट दोस्तों अगला क्वेश्चन लेंगे और आज की इस मॉक टेस्ट का सेकंड क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। क्वेश्चन है, सही कथन चुनिए, आपको ट्रू स्टेटमेंट चुनना है। स्टेटमेंट आपका फर्स्ट कह रहा है, जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल होते हैं वे बच्चे देते हैं, ठीक है। और बी कह रहा है, जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल नहीं होते हैं वे अंडे देते हैं। सी कह रहा है, जिन जानवरों के बाहरी कान व शरीर पर बाल नहीं होते हैं वे बच्चे देते हैं। और डी आपका कह रहा है, जिनके बाहरी कान व शरीर पर बाल होते हैं वे अंडे देते हैं। तो कल ही मैंने आपको अपने मॉक टेस्ट में अपना एक एनसीईआरटी फैक्ट मैंने अपलोड किया चैनल पर, उसमें इस चीज़ का जिक्र किया है। तो दोस्तों जिनके बाहरी कान होते हैं, जो भी जानवर आपका, जैसे भैंस हो गई, आपकी गाय यानी काऊ हो गई, जित जितने भी ऐसे जानवर जिनके बाहरी कान होते हैं और जिनके शरीर पर बाल होते हैं वे बच्चे देते हैं। बिल्कुल सही आपका स्टेटमेंट है। अगला कह रहा है, जिन जानवरों के बाहरी कान और शरीर पर बाल नहीं होते वे अंडे देते हैं। एग्जाम्पल फॉर आपका क्या हो जाएगा, अगर लिजार्ड यानी छिपकली कोई ले ले तो ना तो उसके शरीर पे बाल होते हैं ना उसके कान दिखते हैं, अंडे देती है। ऐसे आपका सांप हो जाएगा, अंडे देता है, तो ये आपके अंडे देने वाले। तो ये ऊपर के दोनों आपके फैक्ट बिल्कुल सही हैं। तो यहाँ से आपका ए और बी जहाँ होगा, ए ऑप्शन यानी फर्स्ट ऑप्शन ही सही हो जाएगा, ये आपके गलत हो जाएंगे। बढ़ते हैं अगला दोस्तों आज का तीसरा क्वेश्चन आज के इस मॉक टेस्ट का।
Very most important question CTET में भर भर के पूछा जाता, बगुला भैंस पर बैठता है क्योंकि क्या है दोस्तों, डराना चाहता है? बिल्कुल नहीं, ये तो कोई भी सोच सकता है कि डराना, भैंस कहाँ बगुले से डर जाएगी, क्योंकि भैंस आकार में बहुत बड़ी है, बगुला छोटा है। बगुला भैंस में सहजीवी का संबंध है, बिल्कुल सही आपका बी ऑप्शन हो जाएगा। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है, यानी सिम्बायोटिक रिलेशनशिप कहाँ पे होती है दोस्तों, ये वहां पर होती है जब दो पार्टी होती हैं, ठीक है, दो पार्टी कोई है आपकी फर्स्ट और सेकंड, यहाँ पे फर्स्ट से सेकंड को प्रॉफिट हो रहा हो और सेकंड को फर्स्ट से हो रहा हो, यहाँ दोस्तों आपका सिम्बायोटिक रिलेशनशिप होती है। जैसे आपका बगुला बैठता है भैंस पर तो बगुला उसके ऊपर के कीट खा लेता है, इंसेक्ट खा लेता है, तो इससे बगुले का पेट भरता है और भैंस को भी उन कीटों से, अनवांटेड जो इंसेक्ट है उनसे रिलीफ मिलता है। तो यहाँ पे आपका सहजीवी का संबंध हो जाएगा, बाकी के ऑप्शन आपके जाहिर सी बात है गलत हो जाएंगे। एक आपका परजीविता होती है जहां एक पार्टी को फायदा और दूसरी पार्टी को नुकसान हो रहा हो। जैसे मच्छर जब ह्यूमन बींग्स पर या किसी भी जानवर पर बैठता है तो वहां पे मच्छर को ही फायदा हो रहा होता है, जिसका खून पी रहा उसका तो कोई फायदा है नहीं। तो इसमें आपका फिलहाल सहजीवी हो जाएगा। और बढ़ेंगे अब चौथे क्वेश्चन की तरफ। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपका है, क्या क्वेश्चन है, कौन सी प्रजाति पक्षियों की अपनी गर्दन को झटके से आगे पीछे करती है? यहां बताइएगा आपका बसंत गौरी, मैना, उल्लू या कौवा। तो कौवा की अगर बात करें तो ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है और लोहे के तार का भी अपने घोंसले में यूज करता है। दोस्तों उल्लू की बात करें तो इसके जो आंखें होती हैं, जो नेत्र होते हैं, वो मनुष्य की तरीके से बिल्कुल सामने होते हैं, ठीक है। अब कमेंट बॉक्स में आपको बताना बसंत गौरी अपना घोंसला कहाँ बनाती है, कैसा घोंसला बनाती है। फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट जवाब आपका मैना हो जाएगा, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला बढ़ेंगे क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है आपका, किस राज्य में सहजन के फूल खाए जाते हैं? तो गोवा हो गया आपका, महाराष्ट्र, जम्मू कश्मीर या उत्तर प्रदेश। तो मैं आपको चारों चीज़ें कंप्लीट कराने वाला हूं। अगर दोस्तों कचनार के फूल आ जाए तो उत्तर प्रदेश, अगर केले के फूल आ जाए तो केरल आपका, और अगर नारियल के तेल में पकी हुई मछली आ जाए तो वो आपका गोवा हो जाएगा, और अगर आपको आ, आ, सरसों के तेल में पकी हुई मछली आ जाए तो वो आपका जम्मू एंड कश्मीर होगा, और सहजन के फूल अगर खाए जाते हैं तो महाराष्ट्र के अंदर खाए जाते हैं। बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। लाइक, सब्सक्राइब और आपका शेयर करना आपका काम है दोस्तों। मैं बखूबी अपना काम कर रहा हूँ, कंटेंट ढूंढ के आपको बेस्ट कंटेंट ढूंढ के प्रोवाइड करवाना, और इसमें टाइम जो लगता है, इन सब चीज़ों की अगर आप कद्र करते हैं तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर आप खुद ही कर देंगे। फिलहाल मेरा काम क्या है वो मैं बेहतर तरीके से करवा रहा हूँ आप सबको। वह पक्षी जो पेड़ पर अपने घोंसले को बहुत ऊंचा बनाता है, कौन सा पक्षी है? इंडियन रॉबिन आपका, या आपका सनबर्ड, कौवा या वीवर पक्षी। तो वीवर पक्षी की अगर बात करें तो इसका जो मेल वीवर होते हैं वो कई सारे घोंसले सुंदर सुंदर दोस्तों बनाते हैं। फिर फीमेल वीवर जाती है और जो घोंसला उसे सबसे ज़्यादा पसंद होगा इस तरीके से घोंसले बना देते हैं बहुत सारे जो मेल वीवर होते हैं। फिर फीमेल जाती है, जो सबसे अच्छा उसको लग सकता है इसमें उसी में वो अंडे देती है। तो ये आपका वीवर से संबंधित हो गया। ऊंची डाल पर सबसे ऊंचा कौवा बनाता है अपना घोंसला दोस्तों, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। इंडियन रॉबिन अपने घोंसले में ऊन का और रुई का भी इस्तेमाल करता है, ये भी आपका हो जाएगा सनबर्ड वाला। अब आप बताएंगे कमेंट बॉक्स में किस प्रकार का घोंसला बनाता है। अगला क्या है, अगला क्वेश्चन है, मगरमच्छ आपका जो है उसका मुख्य रूप से शिकारियों द्वारा किस कारण मारे जाते हैं, इससे क्या फायदा शिकारियों को होता है? सींगों के लिए, तो मगरमच्छ के सींगे तो होती नहीं है, त्वचा के लिए, दांतों के लिए या खुशबू के लिए। दोस्तों गेंडे को सींगों के लिए मारा जाता है, त्वचा के लिए आपका मगरमच्छ को मारा जाता है, क्रोकोडाइल को स्किन के लिए, क्योंकि इसकी स्किन से बहुत कॉस्टली आपके जो पर्स हैं और जो चीज़ें हैं लेदर वगैरह की बेल्ट हैं वो बनाई जाती हैं, तो त्वचा के लिए आपका मगरमच्छ सही हो जाएगा। दांतों के लिए आपका हाथी का शिकार किया जाता है और खुशबू के लिए जहाँ तक है आपका कस्तूरी का शिकार किया जाता है। कस्तूरी का ये एक प्रकार का हिरन होता है, मृग होता है, तो आपका फिलहाल बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्या है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, अबू धाबी के बारे में कौन सा स्टेटमेंट गलत है, इसमें आपको निगेटिव देखना है। जलवायु गर्म और शुष्क है दोस्तों, गर्म और शुष्क है यहाँ की जलवायु, ये बात बिल्कुल सही है। नारियल का पेड़ पाया जाता है, दिरहम अबू धाबी की मुद्रा है, ये भी सही है। पेट्रोल की तुलना में पानी महंगा है क्योंकि पेट्रोल ज़्यादा पाया जाता है इसलिए पानी वहाँ महंगा है। ये तीनों स्टेटमेंट सही है। नारियल का पेड़ दोस्तों नहीं पाया जाता अबू धाबी में। यहाँ पे आपका अगर वायु, जलवायु गर्म और शुष्क होगी तो खजूर जैसे पेड़ दोस्तों आपके देखने को मिलेंगे। तो नारियल आपका जहाँ पे पानी होता है, अपने यहाँ जैसे इंडिया के अंदर गोवा में आपका नारियल कोकोनट पाया जाता है। तो इसमें आपका बी ही स्टेटमेंट आपसे पूछा गलत है, इसलिए आपका निगेटिव वाला आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार के लोगों के लिए मधुमक्खी जो पालन है उसका शुरू करने का सबसे अच्छा समय जनवरी से मार्च, अप्रैल से जून, जुलाई से आपका सितंबर या अक्टूबर से दिसंबर। तो मधुमक्खी पालन का जो समय है सबसे अच्छा समय वो अक्टूबर से दिसंबर है दोस्तों। एनसीईआरटी में चैप्टर दिया गया उसके अंदर आपका बताया गया है। अगला क्वेश्चन है, कुडुक कहाँ के लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा है? असम, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम या झारखंड। तो कुडुक एक भाषा है, कुडुक आपका। और एक क्वेश्चन यहाँ से आता है, कुडुक भाषा में तोरांग एक शब्द होता है, सीटेट के अंदर बहुत पूछा जाता है। तो तोरांग का अर्थ दोस्तों आपका जंगल होता है, इसे भी याद कर लीजिएगा। फिलहाल कुडुक का संबंध आपका क्या हो जाएगा, झारखंड से हो जाएगा। असम के अंदर आपका 10 से 12 फीट की ऊंचाई, बांस की ऊंचाई पर घर बनाए जाते हैं, ये भी आपको याद रखना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका, और टिन खेती की अगर बात करें वो भी झारखंड से रिलेटेड है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। तो अब अपना स्कोर बताएंगे, टेन में से कितने क्वेश्चन आपने सही किए। मिलेंगे अगले वीडियो में दमदार कंटेंट के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।